धन्वंतरि समारंभां जीवकाचार्य मध्यमाम् अस्मदाचार्य पर्यन्तां वंदे गुरु परंपराम्। अभी हम गुरुकुल के लिए क्या तैयारी घर पे कर करनी है, उसके लिए लघु गुरुकुलम का कंसेप्ट पूज्य गुरुवर्य ने दिया था। बालकों को धीरे धीरे सिखाने से उसके प्राणगत ये हो जाता है। तो कुछ शिक्षाएं बहुत आवश्यक है कि उसको घर में ही दी जाए। यदि वो घर पे नहीं होती है तो कहीं पर भी नहीं होगी। तो इसके लिए घर का भी महत्व कम न समझिए, गुरुकुल से कम नहीं है, घर से ही शुरुआत हो जाती है। तो घर में बच्चों को क्या क्या सिखाए, इसके लिए अगली बार हम स्टोरी के विषय में थोड़ा लेने वाले हैं, आ, कैसे वार्ता कहे, और उसकी पूरी की पूरी आपको ये देने वाले हैं सूची। लगभग एक या दो बार में, बुधवार में ही मैं बात करूंगा इसकी, ताकि अलग से हमको कहना ना पड़े। तो बुधवार को ही हम सूची देंगे कि किस किस ग्रंथों में से कैसे कैसे उसको कहानियां की जाए, कैसे उसको अच्छे विचार दिए जाए, घर पे क्या क्या सिखाया जाए। तो इसका हम अभी कार्य करेंगे। और जो मेरे बहुत सारे लेक्चर यूट्यूब पर है, घर पे बालकों को कैसे पढ़ाया जाए, लेकिन अभी शायद लोगों ने नहीं देखा हो, तो फिर से मैं एक बार उसका सेशन वार्ता के साथ, कथा कथन के साथ लूंगा। बालकों के चार स्तर पर कार्य करना जरूरी है लघु गुरुकुल पर, तो उसमें चार स्तर में परिवर्तन होना चाहिए। तो संपूर्ण परिवर्तन कह सकते हैं, एक बहुत उत्तम मनुष्य निर्माण की प्रक्रिया वहां शुरू होती है वो चार की प्रोसेस होने के बाद। तो जैसे एक मकान चार पिलर पर खड़ा होता है, उसी तरह से व्यक्तित्व के ये चार पिलर है। ये चार पिलर क्या है, तो उसमें बताया गया है कि काया का आचार, काया अर्थात शरीर, शरीर का आचार, मन का विचार, वाणी का उच्चार और आत्मा का संस्कार, ये चारों पर कार्य करना जरूरी है। इसके लिए लघु गुरुकुलम है, इसके लिए वैदिक पेरेंटिंग का कोर्स है। ये चारों चार बालकों का बदलना बहुत आवश्यक होता है। इसके लिए विषय ऐसे होते हैं जो चारों के ऊपर असर करे। उसमें शरीर का आचार, वाणी का उच्चार, मन का विचार और आत्मा का संस्कार, ये चारों को चारों बदलने हैं।
यदि काया के आचार ठीक नहीं रहा तो व्यक्ति कभी भी सदवर्तन नहीं सीख सकता है। और बच्चों को सबसे पहले शरीर से, शरीर के स्तर पर ये सिखाना है कि उसको कैसे बैठना है, कैसे चलना है, कैसे व्यवहार करना है शरीर से। तो वो सब पहला कर्तव्य माता पिता का है कि वो शरीर के स्तर की बात सिखाए उसको। यदि उस विषय पर वो अनभिज्ञ होता है, वो नहीं कुछ जान पाता है, तो माता पिता दोषी है। इसके लिए बच्चों को बचपन से ही, पहले से ही उसको ये सब सिखाना चाहिए कि उसको कैसे बैठना है, कैसे सोना है, आ, कैसे बातचीत करनी है, उस समय पोस्चर क्या रखना है, किस तरह से नम्रता से हमारे शरीर की क्रिया से प्रकट होती है नम्रता, तो वो सभी उसको सिखाना है। काया का आचार अर्थात शरीर का आचार, शरीर के स्तर का आचार। दूसरा उसको सिखाना है जो हम प्रायः अपने से गलती हो जाती है, या तो लगभग लगभग आज सभी प्रॉब्लम का एक बहुत बड़ा कारण है, वो है मन का विचार। मन के में सात्विक विचार आए, इसके लिए हम क्या प्रदान करते हैं बालक को, क्या हम करते हैं कुछ घर पे व्यवस्था ऐसी, तो आपको आश्चर्य लगेगा, ऐसा हम सालों तक कुछ व्यवस्था नहीं करते हैं कि इसके शरीर मन में अच्छा विचार आए। तो कैसे आ सकता है, हम उसके लिए कोई व्यवस्था ही नहीं करते। और जो जो व्यवस्था करते वो उससे विपरीत होती है। जैसे टीवी लाए और कुछ सोशल मीडिया का साधन लाए, वो यदि हम खोलेंगे, उसके देखने के बाद बच्चे क्या विचार करेंगे उसका हम विचार ही नहीं करते। वो डिसुम डिसुम देखेंगे, वो सेक्स देखेंगे, वो एक दूसरे को किस करते हुए देखेंगे, एक दूसरे को सामने से आ, इस तरह से विभत्स अवस्था में मिलते हुए देखेंगे, तो उसका भी कोई असर होता है। उतनी बुद्धि हमने खो दी। कोई भी चित्र है वो दस भाषा के बराबर उसका एक मौन होता है। इसके लिए जो मौन की भाषा सीख जाता है वो बहुत अच्छा संप्रेषण कर सकता है, क्योंकि जो भाषा से नहीं हो पाता है ना, वो मौन से हो पाता है। इसके लिए एडवर्टाइज वाले चित्र का आग्रह रखते हैं। आपको पता है वो चित्र आते हैं, पिक्चर लगा होता है, पिक्चर कुछ बोलता नहीं है, लेकिन पिक्चर को देखकर बहुत कुछ समझ में आ जाता है जो शब्द से समझ में नहीं आता है। कितने भी सारे शब्द कहे, जो बात समझ में नहीं आती है वो चित्र से समझ में आ जाती है।
तो वो बालकों को खास मन के स्तर के विचार अभी हम गुरुकुल पे देखते हैं, बहुत निम्न स्तर के हैं अभी, किसी भी तरह से उसको हम जस्टिफाई नहीं कर सकते हैं। उतने निम्न स्तर के आज के काल के बच्चों के विचार है, क्योंकि हमने कभी स्वार्थ को छोड़कर, अपने दायरे को छोड़कर और कभी कुछ हमने ही सोचा नहीं, तो उसको कहां से मिलेगा सोचने का। और उसके सामने ऐसी वस्तु रख दी है कि उसका विचार ही पूरा बंद हो जाए। मनुष्य की सबसे बड़ी शक्ति जो है ना, वो विचार की शक्ति है। विचार यदि हो गया एक, तो व्यक्ति खड़ा हो जाएगा विचार के ऊपर, और विचार यदि चला गया तो व्यक्ति लाचार, दीन, हीन, क्षुद्र, बिल्कुल बेकाम हो जाएगा। ये विचार के ऊपर की विचार की ताकत है मनुष्य में, और वही विचार ऐसे माध्यमों से आज विपरीत या खलास हो गए। ये हम देखते हैं कि आज बच्चे विचार ही नहीं कर पाते हैं, कोई बच्चे ऐसी सर्जनात्मक बात सोच नहीं सकते हैं, सोच नहीं दूर रही, हम कहते हैं तो भी वो ग्रहण करने का भी उसमें सामर्थ्य नहीं रह पाया है। उसका कारण है कि उसके मस्तिष्क के विचार को हम खत्म करके बाद में आए। हमने टीवी के सामने बिठा दिया उसको, तो मानो वो विचार उसका स्थिर विचार, उसका पूरा का पूरा विचार की प्रक्रिया रुक जाती है। हमने कुछ मोबाइल दे दिया, हमने कहीं एंगेज कर दिया, हमने वीडियो गेम दे दी, हमने क्या किया, विचार बंद करने का काम कर दिया। जो सर्जनात्मक विचार निकलते थे उसको स्टॉप कर दिया, वो वहीं पर एकदम बैठा है। और ये क्रिया इतनी जटिल होती जाती है कि कोई बीच में से निकलता है वो गुस्सा हो जाता है, और धीरे धीरे उसका प्रभाव जो सामने देखता है उसका प्रभाव अपने में देखने को उसको आपको मिलता है, क्योंकि उसका रोआ रोआ देख रहा है, अकेला वो नहीं देख रहा है, पूरी चेतना उसकी वहां देख रही है। हम लोग इतना एकाग्रता से नहीं देख पाते हैं, हमारा तो फोन भी बीच में आता है, व्यापार का सौदा भी कर लेते हैं, दूसरी जगह कुछ पूछ भी लेते हैं, तबीयत बबियत, किसी का व्यवहार हो तो कोई बीच में आ जाए तो बातें भी करनी पड़ती है। बच्चे को एकदम तल्लीन हो जाता है, एकाग्र हो जाता है, और उसका दुष्परिणाम ये आता है कि उससे जो सीखता है वो वो जीवन भर भूल नहीं पाता है। इसके लिए हम गुरुकुल में कहते हैं कि आप अच्छा सिखा कर न भेजो, कोई तकलीफ, लेकिन कम से कम इसकी आदतें ऐसी नहीं होनी चाहिए जो दूसरों को नुकसान कर सके। आचार्य जिम्मेदारी ले सकता है, लेकिन वो किसकी, उसको सुधार, लेकिन कब लेगा, जब वो कम से कम ऐसा व्यक्ति होगा कि वो दूसरे को बिगाड़ेगा।
आदर्श व्यापारी कौन सा होता है? जो सड़ी हुई चीज को अलग कर सके। नहीं तो उसको सभी का हित देखना है, यदि सभी का हित देखना है यदि, तो ऐसा विवेक रखना ही पड़ेगा। इसके लिए माता पिता को कहते हैं कि कम से कम घर का वातावरण ऐसा न हो कि उसकी विचार करने की प्रक्रिया रुक जाए, उसके विचार विकृत हो जाए। आज अमेरिका में ये हो गया है, आप देखते हैं कि एक लड़का या लड़की गन लेकर जाते हैं और शूट कर देते हैं। शूट करने के बाद भी उसको पछतावा नहीं होता है ना, वो सबसे बड़ा पतन है। सबसे बड़ा पतन वो नहीं कि उसने शूट कर दिया, लेकिन शूट करने के बाद भी उसको पछतावा नहीं हुआ, वो परा पतन की पराकाष्ठा है। सबसे गलत आदमी वो नहीं है कि जो गलत करता है, लेकिन जो गलत करके जिसको गिल्टी नहीं होती है वो सबसे गलत व्यक्ति है, क्योंकि वो उसको कुछ रुकने वाला है ही नहीं है। वो रोकने वाली जो गिल्टी थी वो उसके पास है ही नहीं जो रोक सकती थी उसको। इसके लिए सज्जन से भूल हो सकती है, गलती हो सकती है, लेकिन गलती होने पर उसको गिल्टी होती है। तो ये बच्चों को खास सिखाइए कि कभी गलती हो जाए, कभी भूल हो जाए, वो भूल के पात्र होते हैं मनुष्य तो, लेकिन उसकी उसको गिल्टी रहनी चाहिए कि मेरे से गलती हो गई है, कि मैं ये नहीं कर पाया हूं, तो उसके जीवन की चेतना खिल जाएगी, मन के विचार अति सात्विक होते जाएंगे। तो काया का आचार सिखाना है, उसके साथ साथ मन का विचार कैसा होना चाहिए, ऐसा वातावरण। आगे उसके बाद आता है वाणी का उच्चार। ऐसा हम बहुत बोलते हैं, घर पे भी हम कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ बोलते रहते हैं। बालक के ऊपर इसकी बहुत बहुत इसका बड़ा प्रभाव लगता है, क्योंकि कुछ ना कुछ बोलना चाहिए। वस्तुगत्या बोलना तब चाहिए जब सामने वाले को जरूरत है, अपनी जरूरत नहीं, अप, अपने को जरूर नहीं, मजबूरी होनी चाहिए, जरूरी नहीं होना चाहिए बोलना, मजबूरी होनी चाहिए हमारा बोलना। तो जब ऐसा आ जाए कि दूसरे को जरूरत है मैं कुछ बोलूं तो बोलना है। आज क्या है, आज हमारे को सुनने वाला कोई चाहिए, इसके लिए लोग कुछ ना कुछ बातें करते हैं। ट्रेन पे पास पास में बैठते हैं तो ऐसी ऐसी बातें करते हैं, कितनी बारिश हुई, कहाँ बारिश हुई, कहाँ, या सचिन ने कितने रन बनाए, फलाने क्रिकेटर ने कितना किया, क्योंकि उसके पास सार्थक बात करने का कुछ है ही नहीं, वो करेगा क्या।
हमारे यहाँ गुरुकुल में आकर भी ऐसे निरर्थक सवाल पूछते हैं। कम से कम हम ऐसे लोगों की अपेक्षा नहीं रखते हैं कि जिसके पास पूछने जैसे पांच प्रश्न न हो, जो सार्थक हो। नहीं तो क्या पूछते हैं, खाना क्या देते हैं यहाँ। जैसे उसको ये विवेक नहीं है कि एक हॉस्टल में आ, आना और एक गुरुकुल में आना, ये दोनों में कुछ तो फर्क होता है। हॉस्टल कोई भी बना सकता है, वो स्ट्रक्चर आधारित होती है, वहां एक गृहपति होता है, वो गृहपति फिर ट्रस्टियों के अंडर में होता है, वो दायित्व निभा रहा है, उसके जीवन का लक्ष्य मात्र जीवन को पूरा करना होता है कि एक सेट हो गया एक गृहपति और चलेगा, तब तक हॉस्टल चलाएंगे। उसके लिए वो जीविका का विषय होता है, जैसे दुकान आप चलाते हैं। और गुरुकुल ये जीवन सिखाने की एक शाला है। तो हॉस्टल में जो प्रश्न किए जाते हैं वो गुरुकुल में कभी नहीं होता। और यदि ऐसा होता है तब सबसे पहला हमको दुख होता है कि हम असफल रहे हैं गुरुकुल को प्रेजेंट करने। इसके लिए हमने ये सत्र की शुरुआत की है कि ज्यादातर माता पिता के प्रश्न हम देखते यहाँ आकर तो लगभग सत्तर परसेंट माता पिता जो यहाँ इंटरव्यू के लिए आते हैं उनके प्रश्न ऐसे होते हैं, और वो दूसरे बालकों को भी पूछते हैं, तो हम मना करते हैं दूसरे बालकों को कुछ पूछना नहीं है। उसका मन माइंड स्थिर होता है तब हम पूछ लेते हैं कि माँ की याद तो नहीं आती है। अब वो याद नहीं करता था, आपने कहने पर वो याद करने लगा, और वो आपने बताया वो भी याद करती होगी आपको, तो आप बोले कभी कभी करती है। फोन कराते हैं क्या बुधवार को, बस एक दिन ही, कितनी मिनट बात करते? तीन मिनट, बस तीन मिनट ही। अब आप यहाँ पर क्या करने आए हैं? <laughs> आप इसको कनेक्ट करने आए हैं या इसको डिस्कनेक्ट करने के लिए आए, वही हमको पता नहीं चलता है कि किसी को कनेक्ट करवाने के लिए आप आए हैं या किसी को डिस्कनेक्ट करवाने के लिए आप आए। तो ये खास जरूरी है कि गुरुकुल की गरिमा को समझे। यहाँ मनुष्य के जीवन का निर्माण होता है। इसके लिए उपनिषद में जब पढ़ने की बारी आई तब समिधा लेकर जाने का विधान। पहले मुझे ये नहीं पता था कि समिधा समित पाणिम गच्छेत श्रोत्रियम ब्रह्मनिष्ठम गुरुम, कैसे गुरु के पास जाना है समिधा। तो गुरुजी को मैंने पूछा ये समिधा को लेकर क्यों जाना है, लकड़ियां लेकर क्यों जाना है? ऐसे तो लकड़ी अच्छी नहीं गिनी जाती है, उसकी कोई कीमत नहीं, वैल्यू नहीं है। सोना लेकर जाना, चांदनी लेकर जाना, लोहा लेकर, तब तो था भारत में बहुत कुछ, तो वो लेने के बजे लकड़ियां लेकर जाना, तो ऐसा क्यों कहा?
तो उन्होंने, गुरुजी ने अच्छा उत्तर, एक बहुत ही अच्छा उनके बारे में समझाया उपनिषद के बारे में कि जला हुआ दीपक गुरु का होता है और वही गुरु होता है। बुझा हुआ दीप कर क्या पाएगा, वो सोने का भी हो मानो, लेकिन वाटी अंदर नहीं है, वो दीपक का क्या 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 वैल्यू है उसकी। सोने का हो, चांदी का हो, ऊपर रत्नों की आर लगाई हो, लेकिन दीप बुझा हुआ हो, उसकी क्या वैल्यू है। आज का शिक्षण लगभग इस स्तर का है, उसमें दिया सोने का है, चांदी का है, रत्न का है, लेकिन अंदर वाटी नहीं। इसके लिए एक भी दीपक जलता नहीं। इसके लिए एक के मन में भी ऐसा विचार नहीं आता है कि आज दो साल गए, कितने शिक्षक ऐसे निकले कि चलो मैं मुफ्त में मैथमेटिक्स पढ़ाऊंगा, मैं इंग्लिश पढ़ाऊंगा, मैं सोशियोलॉजी पढ़ाऊंगा, जो मेरा विषय है वो पढ़ाऊंगा, समाज के बच्चे को बुला लो, आ जाए। आश्चर्य है आपको, मैंने तो एक भी पेपर में ऐसा नहीं पढ़ा कि कोई शिक्षक ने आह्वान किया कि चलो ये सोसाइटी के बच्चों को पढ़ा देते हैं निस्वार्थ भाव से, कोई मुझे चाहिए नहीं, ये मेरा कर्तव्य है, ये मेरा कर्म है। तो ये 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 चला गया, उसका कारण ये दीपक बुझा हुआ है। सोने का दीपक सोने का है, बाती नहीं है उसमें, बाती नहीं है, तेल नहीं है। इसके लिए गुरुजी ने बताया कि एक जला हुआ दीपक ही दूसरे दीपक को जला सकता है। इसके लिए शिष्य वो लकड़ियां लेकर जाता है, क्योंकि गुरु का दीपक जला हुआ है और वो कुछ वहां से लेकर सीखे। उसी तरह से हमको भी बालक को सिखाना है मन का विचार। कम से कम वो जब भी देखो कि वो कुछ गलत विचार कर रहा है, रोकने की जिम्मेदारी माता पिता की आती है। जब भी आपको ऐसा लगे कि इसके विचार कुछ परिवर्तन हो गए, तो सबसे तब आपको सावध हो जाना चाहिए। जब व्यक्ति को डिटेक्ट होता है टाइप वन डायबिटीज बच्चों को, या ऑटिज्म, या ऐसी कोई भी बीमारी, तो हम क्या करते हैं, सावध हो जाते हैं, तुरंत फोन लगाते हैं। मैं भी अभी सेवा दे रहा हूँ तीन से पांच, तो बहुत जगह पर फोन लगाते हैं, बहुत जगह पर अपॉइंटमेंट ले लेते हैं, दिखा कराते हैं। अब जो शरीर के स्तर की जागरूकता है हमारी कि उसको कहीं डायबिटीज हो जाए, कहीं ऑटिज्म हो जाए या और कोई रोग हो जाए उसको, तो तकलीफ होगी। लेकिन मन में वो कैसा भी सोचता है, कैसा भी बोलता है, कैसा भी विचार करता है, उसकी कोई फिक्र हम।
तो इसके लिए खास करके बच्चों को उच्चार, वाणी का उच्चार, मन का विचार और वाणी का उच्चार, ये दोनों के ऊपर ध्यान रखना है। कभी अपशब्द भी बोले बालक, तुरंत उसको रोकना है, रोककर समझाना है कि इस तरह से नहीं बोलना है। केवल अपशब्द नहीं, छोटी छोटी वाणी की बात है कि कैसे बोलना है उसको। कोई बड़े व्यक्ति को जोर से नहीं बुलाना है कि ए यहाँ आ जाओ, ऐसा नहीं। पहले हम गुरुकुल में आए, बच्चे नए नए आते हैं, उनको भी बेचारों को पता नहीं, तो वो बुलाते थे शुरुआत में, ए गुरुजी यहाँ आइए। <laughs> सिखाना पड़ा कि इस तरह से नहीं बुलाना, कोई भी बड़े व्यक्ति को इस तरह से नहीं बुलाना है। आ, आ, बात करते वक्त मान देना है वाणी का, क्योंकि एक वाणी आपने अच्छी सिखा दी, कितनी बड़ी बात है व्यक्ति की, वो पैसे से आने वाली चीज नहीं। इसके लिए हम बच्चों को प्रथम से ही वाणी कैसी बोलनी है, औरों को शीतल करे आपहु शीतल होई, कि दूसरों को शीतलता प्रदान करे और आपहु शीतल हो। इसके लिए ऐसी वाणी बच्चों को सिखानी, कैसे बोलना है उसको वो खास सिखाना है। तो बालकों को इसके लिए कैसे सिखाएंगे, तो इसके लिए लघु गुरुकुलम है। वैदिक पेरेंटिंग में हम कहते हैं कि आपकी वाणी जैसी होगी वो देख देख कर वो सीखेगा। और बहुत अच्छा श्लोक एक उपनिषद में आया है कहीं, वो दो तोते की कथा है। उसमें दो तोते थे, उसमें एक तोता राजा के यहाँ आ गया, घूमता घूमता यहाँ आ गया। आने के बाद शुरू कर दिया, योगश्चित्त वृत्ति निरोधः अथ योगानुशासनम ऋतंभरा तत्र प्रज्ञा तत्र समाधयो द्विधा, ऐसे योग सूत्र शुरू कर दिए बोलने। राजा खुश हो गया। पंद्रह बीस दिन तक वो आता रहा। थोड़े दिन के बाद वो कहीं गया, दूसरा तोता आ गया, उसने गालियां बोलनी शुरू कर दी, बिना रुके और बिना रिपीट की, क्योंकि वो भी कठिन है बिना रिपीट किए गाली बोलना। तो तोता बिना रुके और बिना रिपीट किए वो गाली बोलने लगा। राजा ने विचार किया कि कितना अंतर है दोनों में।
विचार कर रहा था, फिर वो तोता आ गया। अब उसकी कीमत बढ़ गई थी जो श्लोक बोल रहा था, क्योंकि जब हम कोई एक गलत व्यक्ति को देखते हैं तो अच्छे व्यक्ति की कीमत हमको तब समझ में आती है। जब सीधा कांटेक्ट होता है तब कभी मैं समझ में नहीं आती, लेकिन जब हम एक दूसरा पक्ष देखते हैं ना, तब वो पक्ष की कीमत हमको समझ में आ जाती है। मनुष्य का स्वभाव, मन ऐसा ही है, वो जब तक कोयले को नहीं देखेगा तब तक वो हीरे की कीमत कर ही नहीं सकता है। हीरे की कीमत बढ़ाने के लिए समाज में कोयले चाहिए, वो भी सृष्टि ने, कुदरत ने रखे हैं, क्योंकि वो होंगे तो हीरे की कीमत, वो नहीं होंगे तो कीमत हीरे की नहीं हो सकती। ये बहुत जरूरी है उसका होना, क्योंकि तभी वो हीरा पहचाना जा सकता है। नहीं तो सीधा वो रहेगा तो पहचान में ही नहीं आएगा, क्योंकि दूसरी ओर कंपेयर ही किससे वो कर सकता है, कंपेयर करने के लिए कुछ नहीं। तो तब तो, तो, तो आया, उसने बताया कि आपसे तो मैं बहुत प्रभावित हूँ, आपको महाकुल में जन्म हुआ है, आपका बहुत बड़ा कुल होगा। अब देखिए यहाँ ऐसे भी लोग आते हैं जो ऐसे मतलब होते हैं जिसके पास कोई संस्कार नहीं। तो तोते ने अच्छा जवाब दिया, उसने कहा कि ऐसा कुल कुल की कोई बात नहीं है। गवाशनानां शृणोति वाक्यम अहम हिराजन वचनम मुनीनां न तस्य दोषो न मद्गुणो वा संसर्गजा दोष गुणा भवन्ति। उसने बताया कि ऐसी कोई बात नहीं है महाकुल की, हम दोनों भाई ही है, हम दोनों भाई है। तो क्या हुआ, वो बोले कि अलग अलग हो गए, उड़ गए, पंखाई उड़ गए, वो एक जगह कसाई के यहाँ चला गया। तो गवासना नाम शृणोति वाक्यम, वो वहां चला गया तो वो क्या सुनता, गाली सुनता रोज, नई नई गाली सुनता। तो धीरे धीरे वो गाली बोलने लगा, क्योंकि जैसा वो सुनता ऐसा वो बोलने लगता। तो गवासना नाम शृणोति वाक्यम, और मेरा संयोग ऐसा हुआ कि एक आश्रम में मैं चला गया, जहां योग सूत्र, न्याय दर्शन के सूत्र, व्याकरण के सूत्र, आयुर्वेद के सूत्र बोले जाते थे, वहां मैं चला गया। वहां गया तो अहम हिराजन वचनम मुनि नाम में वचन मुनि के सुनता रहा। तो उसमें उसका कोई दोष नहीं है और उसमें मेरा कोई गुण नहीं।
तो जिसका संसर्ग जैसा होता है ऐसा वो व्यक्ति बन जाता है। संसर्गजा दोष गुणा भवंती, दोष भी संसर्ग से आते हैं और गुण भी संसर्ग से आते हैं। तो बच्चों में यदि अच्छा विचार और अच्छा उच्चार लाना है तो सबसे पहले हमारे में ये होना चाहिए। हम कभी कुछ भी खाते हैं, कभी कुछ भी बोलते हैं, कभी कुछ भी करते हैं, तो बच्चे को नहीं सिखा सकते हम, क्योंकि वो देखता है, सुनता बाद में। सबसे पहले बच्चों का जो शिक्षण होता है अस्सी प्रतिशत वो देख कर होता है। इसके लिए उसको ढालना कठिन नहीं होता है। बड़े व्यक्ति को ढालना कठिन हो जाता है, लेकिन छोटे बच्चों को नहीं होता है, यदि वो विकृति न हुई तो, यदि वो वास्तव में छोटा हो तो। तो ये एक आप अवश्य याद रखें कि घर का वातावरण जितना अच्छा होगा वो पूरे जीवन की एसेट है। और आज के न्यूरॉन्स के साइंस ने तो ये साबित कर दिया है कि एक बार न्यूरॉन्स बनते हैं वो दूसरी बार नहीं बनते हैं, लाइफ टाइम तक वो रहते हैं। तो कोई गलत संस्कार न्यूरॉन्स में है या इसकी प्रक्रिया में चला गया तो जीवन भर अजागृत मन में वो रहता है। इसके लिए आज हम देखते हैं कि माता पिता और पुत्र संतान या पुत्री संतान के बीच में कितनी बड़ी खाई है, कितना मिसअंडरस्टैंडिंग है दूस, एक दूसरे के बीच में। हमको पता है वो सब सब साथ में रह रहे हैं, उसका मतलब वो साथ में है ऐसा नहीं है। तो ये भविष्य में बालकों को हम, और ऐसी शिक्षा, मैंने स्कूल का पाठ्यक्रम लगभग प्री स्कूल से लेकर Ph.D तक का देखा है, और ये कहीं पर भी ये बात नहीं है। जो जीवन की मूलभूत बात है कि घर पे क्या सिखाना चाहिए, किस तरह, वो मनुष्य जीवन का शायद प्रथम चरण ही है। और यदि वो ऐसा नहीं करते हैं तब तक तो मनुष्य ही नहीं है, तो दूसरे आगे की बात तो सब कुछ जाने दो, धर्म वर्म की बात तो जाने दो, कोई संप्रदाय की बात तो जाने दो, सबसे प्रथम ही घर का वातावरण उसका नहीं है तो कोई भी अच्छी सच्ची बातें बच्चों के ऊपर असर नहीं कर पाए। तो इसको बहुत आवश्यक है हम ऐसा वातावरण दे, अच्छी वाणी बोले, कोई कोई बातें घर पे न करे, ऐसा नियम ले। गुरुजी हमेशा ऐसा नियम लेते, नियम ले, ले स्वीकार आते थे, सबको स्वीकार करने को कहते थे कि आप नियम लो, कोई बात आप घर पे नहीं करो, कुछ बात आप दो तीन लोगों तभी करोगे, बच्चों के सामने नहीं करो।
कुछ कुछ बातों में आप विवेक रखोगे। बच्चों को अयोग्य है ऐसी बातें यदि आपके पास है तो आप छोड़ोगे उसको। जैसे टीवी देखना, वो हम देखते हैं तो आकर बैठ ही जाने वाला है, हमको बहुत फर्क नहीं पड़ेगा टीवी से, लेकिन उसको बहुत फर्क पड़ेगा। वो हम टीवी दिखा रहे ते नहीं है, उसको सिगारेट पिलाते हैं या दारू पिलाते हैं, उससे ज्यादा नुकसान एक टीवी से, एक कोई भी मीडिया के साधन से इतना बड़ा नुकसान होता है। कोई सिगारेट नहीं पिलाता है, कोई दारू नहीं पिलाता है, लेकिन टीवी सब दिखाते हैं, जबकि सबसे ज्यादा नुकसान टीवी में है, क्योंकि विचार के ऊपर उसका बहुत बड़ा प्रभाव। और इसके कारण आज हम देखते हैं बालकों में मति मंदता आती रहती है, वो स्पार्क नहीं है, चेतना नहीं, उत्साह कितना था बालकों में, आकाश के तारे को छू लूं, वो कर दूं, वो कर दूं, ये उत्साह था उसके पास और वो जीवंतता का लक्षण था। लेकिन आज वो नहीं रहा। आज बैठे हैं तो बैठ गए हैं, बस उठना ही नहीं। आज कुछ जीवन में रस ही नहीं रहा है। तो ये खास ये वाणी का उच्चार और अंतिम में आत्मा का संस्कार। मैंने सबसे पहले बताया काया का, शरीर का आचार, मन का विचार, वाणी का उच्चार और चौथा आत्मा का संस्कार। ये स्तर के लिए गुरुकुलम या वैदिक पेरेंटिंग की हम बात करते हैं कि इतना गहनता से जब हम जाएंगे तो आत्मा का संस्कार उसका परिवर्तित होगा। ये संस्कार परिवर्तन की क्रिया है और वो एक रात में होने वाली नहीं, वो तुरंत होने वाली नहीं, उसमें समय लगता है। और इसी को आचार्य की आवश्यकता कहते हैं। स्कूल में कोई भी चलाएगा कोई तकलीफ नहीं, शिक्षक कोई भी पुस्तक पढ़ा देगा, लेकिन बहुत कुछ ऐसा है जो पुस्तक में नहीं है, जो पुस्तक से अतीत है, जो पुस्तक में कहीं नहीं मिलेगा, लेकिन पुस्तक से बहुत ऊपर होगा। इसके लिए लोग कहते हैं कोर्स दे दो, और हम तैयार भी कर रहे हैं और दे भी देंगे, दे भी दिया है दो कोर्स, लेकिन उससे शुरुआत है। आप पूर्णावती मत जाओ, <laughs> ये इस साइड का किनारा है, हम उस साइड का किनारा उसको मान लेते हैं। ये ट्रेन का फर्स्ट चढ़ने वाला स्टेशन है, हम उसको उतरने वाला मान लेते हैं कि ये आ गया तो सब कुछ आ गया, बस अब जरूरत ही नहीं है।
और ऐसे ऐसे हुआ। वैदिक पेरेंटिंग की पुस्तक गुजराती में हमने छापी, जो चार संस्था वालों तब ले गए थे, चार पांच, एक महीना पढ़ी न पढ़ी, तुरंत प्रोग्राम रख दिया कि वैदिक पेरेंट एक आ, आ, कुछ नाम रखा इसका, सक्सेसफुल पेरेंटिंग। सक्सेसफुल पेरेंटिंग का क्लास रखा, एक एक हजार पीस, दो दो हजार पीस लेकर कुछ आए थे पच्चीस पचास सौ लोग, और वो <laughs> सिखाने लगा। मुझे आश्चर्य हुआ कि ये इस ये आ, मतलब आ, कुछ करना भी है तो पढ़कर करे, अच्छी तरह से करे। ये पंद्रह दिन तो आया नहीं पुस्तक, <laughs> और तुरंत तुरंत कोर्स बना दिया। और उसको फिर मार्गदर्शन के लिए तो कुछ था नहीं। फिर हमने कहा पहले सीख लो आप, उसके बाद आप जितने प्रोग्राम करना है उतने करना, बराबर, लेकिन कुछ लक्ष्य ऊंचा रखना। उसका लक्ष्य ही था कि ये पैसा ले। मैंने कहा ये लक्ष्य जब तक आपका नीचा है तब तक आप कितनी भी बड़ी बातें करोगे उसका असर नहीं होगा। इसकी बात ये नहीं है कि आपकी बात बड़ी नहीं है, लेकिन आपका लक्ष्य बड़ा है। तो इसके लिए हम कहते हैं कि ये बहुत बड़ा लक्ष्य है। पूरी पीढ़ी को बदलना जो शिक्षण से नहीं हो पाया है, लाखों करोड़ों रुपए देकर सरकार ये नहीं कर पाई है, क्योंकि वो नहीं हो पाता है किसी से। यदि माता पिता चाहे तो वो कर पाते हैं। तो इसके लिए बहुत बड़ा काम हमको वैदिक पेरेंटिंग के ऊपर ये करना है कि ये चार के ऊपर हमको कॉन्सेंट्रेट करना है। चाहे आप लघु गुरुकुलम चलाते हो, न भी चलाते हो, चाहे वैदिक पेरेंटिंग का क्लास आप उसमें रस रख रहे हो, तो इसमें चार बातों पर ये ध्यान रखे बच्चों की। उसमें सबसे पहला है शरीर का आचार, वाणी का उच्चार, मन का विचार और आत्मा का संस्कार। तो हर एक एक्टिविटीज ये चार को ध्यान में रखते हुए हम करवाते हैं। यहाँ पर ये चारों को ध्यान में रखते हैं कि इसमें कुछ उसका मन का विचार तो विपरीत नहीं होता है ना, ऐसा करने पर वाणी का उच्चार तो गलत नहीं होता है ना उसका, ऐसा करने पर आत्मा का संस्कार तो गलत नहीं होता है ना, इसका भी ध्यान रखते हैं। तो ये खास ध्यान रखना है कि ये चारों को बैलेंस करना है, चार पिलर है, तो ये चारों पिलर को ध्यान में रखते हुए ये करना है। तो ये घर पर आप इतना ध्यान रखेंगे बालकों का, उतनी अच्छी संतति उत्कृष्ट होती जाएगी। लेकिन पहले सबसे पहले शुरुआत छोड़ने से करनी, उसके जीवन में जो भी निरर्थक है वो समझा कर छुड़वाना है। ऐसा नहीं आप कन्विंस हो गए और कल से टीवी बंद कर देंगे और आंदोलन कर देंगे कि नहीं मिलेगा, ऐसा नहीं। उसको समझाना है कि ये देखो नुकसान है, ये ऐसा ऐसा है, और वो समझ भी जाता है।
तो उसको पहले धीरे धीरे उसके जीवन में क्या क्या विपरीतता है उसका एक लिस्ट बनाए कि ये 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 मुझे विपरीत दिख रहा है, ये सही नहीं दिख रहा है, और उसके बाद उसको दूर करने के लिए क्या क्या करना है तो वो आप करें। और इससे आपको आश्चर्य लगेगा, बहुत बालकों में असाधारण परिवर्तन आया है, क्योंकि वो बदलने को तैयार है, हमारे पास कुछ है ही नहीं, नहीं हम सीखना चाहते, नहीं हम उसको समय देना चाहते। इसके लिए हमने ये वर्ग शुरू किए। और एक बुधवार को गुरुकुल के साथ साथ गुरु शिक्षा, माता पिता कैसे बदले, उसके लिए क्या क्या करे, उसके साथ व्यवहार कैसा करे, अगली बार वार्ताएं कैसी कहे, उसका वार्तालाप हमेशा कन्वर्सेशन बच्चों के साथ आवश्यक होता है, माता का या पिता का, तो वो कैसे करे, कन्वर्सेशन कैसे करे, वार्तालाप कैसे करे, वो वार्तालाप में आप क्या कहे, कुछ दोष है तो कैसे निकाले। हम लोग उसका प्रचार करने में लग जाते हैं। मानो वो देर से उठता है तो कोई भी आया हम उसको बता देते हैं कि ये देखो मान ही नहीं रहा है, देर से उठता है। हमको लगता है कि उससे क्या होगा, इसने नोंद ले ली, उससे वो सुधर जाएगा, जल्दी उठने लगेगा। नहीं, वो धीरे धीरे सहज होता जाएगा कि ये सबको ऐसे ही कह रहे हैं। तो दोष कैसे कहना है बच्चों के, कोई व्यक्ति विशेष के पास ही कहना है, सबके पास ढोल नहीं पीटना है कि ये ये नहीं करता, ये नहीं। हम तो पूरे के पूरा वर्ग बैठा हुआ होता है और उसके सामने बता देते हैं उसका, तब वो सुधरने की कोशिश ही नहीं करता है। तो ये शिक्षण हमको भी बहुत जरूरी है। कहीं हम बच्चों को तो ऐसे नहीं बना रहे हैं, जड़ नहीं बना रहे हैं। इसके लिए उसकी एक विधि है कि उसमें कुछ दिखे दोष तो क्या करो, तो ज्ञात लोग जो जानते हैं उसको बताओ कि ऐसा ऐसा है बच्चों, क्या किया जाए, तो बताएंगे आपको कि इसको ऐसा करे, इसको ऐसा करे। अब आप सब्जी लेने गए हैं और वो बहन को बताते हैं कि ये मेरा बेटा मान ही नहीं रहा है या बहुत जिद कर रहा है, उसको क्या पता है सब्जी के अलावा और कुछ, बैंगन और आलू के भाव को छोड़कर उसको क्या पता होता है साइकोलॉजी का। <laughs> तो आप उसको बताते हैं क्या लाभ, उल्टा ये जड़ होता गया कि ये मेरी माँ तो बस प्रचार ही करती है, ऐसा बताती ही रहती है कि देर से उठता है, ये मानता नहीं है, ये जिद्दी है, ये हम जितना भी उसको बताते जाए। तो इसका प्रशिक्षण कि बच्चों को यदि ऐसा बनाना है तो कुछ गांभीर्य चाहिए, हमें भी गांभीर्य चाहिए। तो ये इसकी बात हम और वैदिक पेरेंटिंग के विषय पर लेने वाले हैं कि उसको कैसा वातावरण घर पर समझदारी का समझ से वातावरण तैयार।
पूरी घर की एक समझ हो तो बच्चों के ऊपर गहरा प्रभाव डालती है समझ। वो समझ जाता है कि वो किस वातावरण से आया हुआ है, कैसे वातावरण से वो आता है, वो पता चल जाता है। आचारा कुलम आख्याति देशम आख्याति भाषितम संभ्रम स्नेहम आख्याति वपुराख्याति। संस्कृत में ये सुभाषित है, उसमें बताया गया है कि आचारा कुलम आख्याति, जैसे वो थोड़ा वर्तन करता है हमारे पास, बैठता कैसे है, उठता कैसे है, बोलता कैसे है, आकर पहली क्रिया क्या की, बराबर। अभी हमारे पास गुरुकुल में आए थे, अभी पिछली बार आए लोग आए थे एडमिशन के लिए, और वो बताए बालक पैर छुओ, कोई कोई तो बैठ जाता है, बाद में बोलते थे पैर छुओ इनके, तो फिर उठकर वो पैर छू लेता है, फिर बैठ जाता है। और फिर कोई हमारे टीचर आते हैं, वो भी बैठ जाते हैं, फिर उसको कहते हैं ये टीचर है इनके पैर छुओ, <laughs> वो पैर छूता है, तो पता चलता है कि हाँ ठीक है, <laughs> होमवर्क यहाँ आकर करते हैं, यहाँ <laughs> गुरुकुल में आकर होमवर्क शुरू किया है। उसको कहना नहीं पड़े, वो समझ जाए कि किसके मुझे पैर छूने हैं, किसके साथ मुझे किस तरह का वर्तन करना है, उसमें मेहनत हमको करनी पड़ेगी, तब वो कर पाएगा, वो कहने से नहीं करेगा ना इतना। तो ये एक आवश्यक है बहुत ही कि आप उसको ऐसा प्रशिक्षण घर पे ही दे, उसको समझाए और आप भी ऐसा करें। तो ये एक बहुत आवश्यक बात है कि उसको ऐसा वर्तन सिखाए। तो अभी के काल पे वो वर्तन बहुत आवश्यक रहेगा। कन्वर्सेशन में बहुत वो महत्वपूर्ण है। संवाद जिसको कहते हैं, संवाद कला, दूसरों के साथ कैसे संवाद करना है। नहीं तो आज बच्चे देखिए अकेलेपन में ही बैठ जाते, मोबाइल लेकर बैठ गए, किसी से कुछ पूछते ही नहीं। लड़की आती है मोबाइल लेकर या कहीं बैठ गई, पूछ नहीं है, बस बातें करते रहते। तो उसको ये सिखाइए किस तरह से बात करें। तो ऐसी बहुत सारी जो शिक्षाएं है वो वैदिक पेरेंटिंग में। लेकिन सबसे मुख्य बात ये है कि घर का वातावरण तो बदलना पड़ेगा, उसमें हमको प्रयत्न करना पड़ेगा और वो प्रयत्न करने पर हमको पूरा फल मिलने वाला है। संतति अच्छी होगी, उससे बड़ा सुख इस दुनिया में कोई नहीं है, ऐसा शास्त्र बता रहा है कि सत्पुत्रात सत शिष्यात, एक सत शिष्य कोई तैयार करता है और एक कोई सत्पुत्र संस्कार देने का कार्य करता है, उससे बड़ा कार्य इस जगत में और कोई ही नहीं है। राजा का मना किया है कि राजा का इतना बड़ा कार्य नहीं, मतलब प्रधानमंत्री का कार्य इतना बड़ा नहीं, क्योंकि वो वर्तमान में चला रहे और वर्तमान में करने वाले से भविष्य का करने वाला उत्तम ही व्यक्ति होता है। इसके लिए खाने से, खाने वाले से बोने वाला महान होता है। एक व्यक्ति खा रहा है और एक व्यक्ति वही अन्न का बो रहा है, तो क्या हो गया? बोने वाला हमको पता है वर्तमान इसके पास हो, इसने लड्डू खाए, रोटी खाई, वर्तमान इसका है, दो घंटा इसका है, लेकिन बाकी की दो साल, पचास साल इसका है जिसने बोया है। उसने एक साइकिल चालू कर, इसने खाया, दोनों के पास दो दो किलो था, इसने खा लिया, उसके पूरा हो गया, दो घंटे में रूपांतरण हो गया मल में, और इसने बो दिया, वो साइकिल चालू कर दी, एक निर्माण की प्रक्रिया शुरू हो गई। इसके लिए ये निर्माण की प्रक्रिया है और ये बच्चों को हम सिखाएंगे तो आप देखेंगे हमारे प्रयोग, गुरुजी ने वैदिक पेरेंटिंग के ऊपर के प्रयोग दिए हैं, तो उससे पूरा घर का परिवर्तन होता है। हमने मेरे घर पे ही देखा है, मैंने अपने विचारों में मैं कैसा सोचता था गुरुजी के जाने से पहले और वहां जाने के बाद मेरे विचार में क्या परिवर्तन आया। मैं बोल ही नहीं पाता था, बिल्कुल संवाद ही नहीं था किसी के साथ, लेकिन गुरुजी के यहाँ जाकर कैसा संवाद आया। तो ये सभी हम बच्चों पर हो सकता है, घर पर करें तो ये उसको सिखाइए कैसे संवाद करना है, कैसे। इसके लिए जरूरी होता है कि घर का वातावरण बदले, थोड़ा थोड़ी नियमितता लाए, थोड़ी अच्छी बातों का मुहावरा रखे, ताकि हमको बुरी बातों करने का समय ही न मिले। इतनी सार्थक बातें जीवन में लाए कि निरर्थक बात करने का समय ही किसी के पास नहीं होना चाहिए। क्रिकेट के मैच देखने का, उसके स्कोर पूछने का, पिक्चर कौन सा लगा है वो देखने का, पेपर पढ़ने का, कौन पार्टी आई है अभी सत्ता में या कौन आने वाली है, ऐसी बातें करने का हमको समय जब न रहे, तो ये सार्थक बातें बच्चों को जितना कहेंगे उतना उसके ऊपर प्रभाव पड़ता जाएगा। तो इतनी वैदिक पेरेंटिंग में आज बात थी। आगे की बात हम अगली बार करेंगे, उसमें कैसी कहानियां कहनी है, किस तरह से कहानी कहनी है, उसकी सारी बातें हम अगली बार से लेने वाले हैं। घर पे आप क्या सिखा सकते हैं आदर्श रूप से, लेकिन सिखाना है उसको, उसको तैयार तो करना ही है घर पे, तो अनुशासन उसका करके भी किस तरह से आप उसको अच्छा सिखा सकते हैं इसकी बात करेंगे। किसी के प्रश्न गुरुकुल के विषय पर या पेरेंटिंग के विषय पर है तो अभी हम प्रश्नोत्तरी लेंगे। जी
बहुत बहुत धन्यवाद आचार्य जी।
जी।
आ, भगत जी,
हाँ भगत जी।
भगत जी प्लीज।
नमस्कार गुरुजी। हाँ, मेरा प्रश्न ये है, जैसे कि अभी आपने बताया बालकों के विषय में शरीर का आचार, वाणी का उच्चार, तो एक चीज मेरे को ये पूछनी थी कि जैसे आपने बोला बहुत ज्यादा बच्चों को बोलना भी नहीं चाहिए। अब जैसे आ, मेरे घर में जॉइंट फैमिली में रहते हैं सब, तो खाना भी एक साथ ही खाते हैं सब। तो उस समय क्या होता है कि ज्यादातर बच्चा देखता है सबको बोलते हुए, तो वो भी बोलने लग जाता है। तो क्या करना चाहिए इसमें? अब सबको तो हम मना नहीं कर सकते, जैसे दादा भी है उसका, तो अलग से कमरे में बैठाए उसका गलत प्रभाव तो नहीं पड़ेगा, या फिर कैसे करें इसमें थोड़ा सा है।
<laughs> देखिए, जॉइंट फैमिली की कुछ अच्छी बातें रही और एक बहुत बड़ा आ, आ, एक कंसेप्ट रहा भारत का जो जॉइंट फैमिली थी, लेकिन उस समय गृह शिक्षा बहुत उच्च स्तर की थी, इसके लिए वो आपस में समझ कर ही कर देते थे निश्चित कि कैसी बातें बच्चों के सामने नहीं कर। आज फैमिली तो ज्वाइन रही मानो, कहीं कहीं देखने को मिलती है जैसे आपने बताया, लेकिन वो शिक्षा नहीं है कि उसको आ, क्या बालकों के सामने बात करनी है और क्या नहीं करनी है। तो इसके लिए आप यदि कहे उनको बता सकते हैं कि भाई ऐसी बातें बालकों को कहेंगे तो मन के ऊपर ऐसा प्रभाव होगा उसका, इसके लिए हम बाद में बात करेंगे इसकी बातें, या तो बच्चों को कहेंगे कि आप खेलो जाकर, हम बात कर लेते हैं। तो थोड़ा कुछ ऐसे रास्ते निकालने पड़ेंगे, क्योंकि ये साधारणतः फैमिली में ऐसा होता है कि बहुत लोगों के स्वभाव का प्रभाव बच्चों पर आता है। इसके लिए वो खास ध्यान रखना है कि आपस में मिलकर उसको समझाना है। ऐसा बालकों को भेज दिया ऐसा नहीं होगा, वो वो अवास्तविक लगेगा, समझ गए ना, वो कुछ अलग लगेगा कि ये क्यों ऐसा कर रहा है, हमको क्यों मिलने नहीं दे रहा है, उनको बुजुर्गों को या आपके भाई को या बहन को गलत लगेगा। तो ये एक ध्यान रखें कि उसको समझ कर कर कि क्या उसके प्रभाव पड़ते हैं, और हमारे मेरे बेटे के लिए नहीं, आपके बेटों के ऊपर भी ऐसा ही प्रभाव पड़ता है, तो सब बच्चों को अलग कर दे, तब तक हम लोग बात कर लेते हैं, बात करने के बाद उसके बाद आने दे, नहीं तो उसका दुष्प्रभाव मैंने देखा है कि जो ऐसी बातें सुनते हैं बच्चे, वो धीरे धीरे ऐसा ही बन बनने बनते जाते हैं और ऐसे ही विचार उसके मस्तिष्क में आते रहे। जी।
इंद्रनील जी।
हाँ आचार्य जी,
हाँ आचार्य जी, मेरा एक अ, सवाल है।
हम्म।
अ, जैसे अ, हम अ, बच्चे को चाहते हैं कि बच्चे बड़े हो, अच्छे हो, संस्कारित हो, लेकिन कोई कोई बात जैसे अ, जैसे पिता माता नहीं चाहते, मतलब अ, मैं तो चाहता हूँ मेरे पिता माता, शायद उसमें दिक्कत खड़ा हो जाता है कभी कभी, तो उनको कैसे कन्विंस करे, उनको कैसे समझाए, अ, उनमें थोड़ा।
देखिए, ये समय ही ऐसा है जिसको संक्रमण काल कहते हैं। मतलब ये कोरोना संक्रमण की मैं बात नहीं करता हूँ। संक्रमण ऐसा शब्द संस्कृत में है जो गाड़ी एक पटरी से दूसरी पटरी की ओर जाती है। हमारे जो माता पिता का जीवन गया ये, क्योंकि हम लगभग समवयस्क होंगे, आप मेरे से थोड़े बड़े हो सकते हैं, लेकिन हमारे माता पिता का जीवन जो गया उस समय गुरुकुल शिक्षा का विचार नहीं था। मतलब गुरुजी तो सालों से कार्य कर रहे थे, लेकिन समाज में प्रचलित नहीं था, प्रचार तो बिल्कुल नहीं हुआ था, और वो बहुत सिलेक्टेड व्यक्ति तक वो विचार पहुंचा था। मतलब पहुंचा था तो अनेकों के पास, लेकिन तो भी अनुपात में देखे तो तो बहुत ही कम लोग होते हैं। इसके लिए क्या हुआ कि जो हमारे माता पिता है ना, वो इस शिक्षा से, मैकोले की और इससे बहुत प्रभावित है, क्योंकि उन्होंने दूसरा पक्ष देखा नहीं, उन्होंने उसके बारे में सुना है, देखा नहीं। इसके लिए यदि कोई बेटा बच्चों को गुरुकुल में बिठाना चाहता है तो सबसे पहला विरोध कौन करेगा पता है आप? उनके दादा दादी, कि ये क्या अभी बिठा रहा है, ये सब कुछ करके, ये इसे इतनी सारी स्कूल है, बराबर। दिल्ली वाले लोग यहाँ आते हैं तो बोले कि माता पिता को समझाना कठिन हो जाता है कि दिल्ली में एजुकेशन अच्छा है या कहीं यहाँ पर राजकोट में अच्छा है, आप रेशियो निकालो। तो वो बताते हैं कि आप कहीं पर भी ढूंढ लो कि शिक्षण कहाँ का अच्छा है, तो बोले दिल्ली का टॉप शिक्षण है और आप इसको छोड़कर ये पागलपन कर रहा है, बच्चे की जीवन बर्बाद कर रहा है। ऐसा बताते हैं कि गुरुकुल में बिठाना अर्थात जीवन बर्बाद करना। <laughs> ऐसा देखो, ऐसा कोई सोच भी सकता है, वो हम सोच नहीं सकते हैं, लेकिन ये वास्तविकता है। ऐसा होता है कि उसका कोई दोष नहीं है, क्योंकि उसका माइंडसेट ऐसा हो गया है, देख देख कर, सुन सुन कर। दूसरी बात, दवाई में भी आप देखें, आयुर्वेद के ऊपर आज पंचगव्य आयुर्वेद के ऊपर आज अमेरिका इस तरफ मुड़ गया, दूसरे देश भी इस तरफ मुड़ गए। युवा आज थोड़ा सहन कर सकता है कि मैं दवाई यही लूंगा, एलोपैथ की दवाई नहीं, लेकिन माता पिता उसको इतनी जबरदस्ती करवाते हैं कि आप ये बुखार आया है, आप दवाई खा लो, नहीं खाओगे तो क्या हो जाएगा, सिर पर चढ़ जाएगा ताव, वो हो जाएगा, वो हो जाएगा, वो हो जाएगा, और उसको खड़वा खिलवा कर लेते। तो इसका कारण मैंने बताया कि ये जो फर्क है ना, वो शिक्षण का फर्क है। वो पीछे तो हम अब जा नहीं सकते पचास साल पहले, तो इसके लिए ये हमारा दायित्व होता है, कर्तव्य होता है कि उनकी बातें सुने।
और थोड़े प्रमाण में लागू भी करे, ताकि उनको ये न लगे कि कुछ हम मान नहीं रहे हैं, लेकिन ये स्ट्रेटेजिकली चले माता पिता के साथ। माता पिता का सब कुछ किया हुआ करना ऐसा भी नहीं करना है, क्योंकि वो खुद अज्ञानी, यदि ज्ञानी होते तो तो अच्छा होता। अभी आ, मैं एक जगह गया था, माता पिता के यहाँ भागवत कथा चलती थी। आ, उन्होंने बताया कि पिता का कोई भी वचन मानो, माता का कोई भी, और बहुत लोग ऐसे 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 सिर डुलाते थे, और वो भी कथाकार कहीं से सबको रुलाने के लिए आ गया था कि भाई रोए और ये सब, माता पिता कोई भी आज्ञा करे पालन करोगे, ये करोगे, सबने हाथ खड़े किए पालन करेंगे, वो करेंगे। तो मुझे भी बुलाया था वहां पर, और मेरा विषय पेरेंटिंग का ही रखा था। तो मेरी बारी आई तो मैंने कहा, वो तो चले गए थे, तो मैंने कहा कि प्रहलाद ने पिता का नहीं माना। भारतीय संस्कृति ये कहती है कि पितृदेवो भव मातृदेवो, लेकिन प्रहलाद ने तो पितृदेवो भव माना नहीं, और तो भी हम प्रहलाद को मान रहे हैं। प्रहलाद ने उसके पिता का नहीं माना, लेकिन हम प्रहलाद को मानते हैं। क्यों? क्योंकि हमारे ऊपर पिता के ऊपर एक कुछ है जो धर्म कहते हैं हम उसको। तो इसके लिए अच्छी बातें बालकों तक जाए न, नहीं ऐसा लगता है कहीं कहीं कि वो कुछ, तो बिल्कुल शांति से उसको समझाने का प्रयत्न करें कि देखिए आप ऐसी बात कर रहे हैं लेकिन बच्चों पर ऐसा प्रभाव पड़ता है, ऐसा हम कहते हैं तो ऐसा होता है, ये टीवी आपके साथ देखता है तो इसके मन में ऐसा होता है, तो वो धीरे धीरे समझेंगे, लेकिन उसकी अपेक्षा इतनी ही रखे। तो यही करे कि थोड़ा बैलेंस करे दोनों। अचानक आप आदर्श नहीं हो सकते हो तीसरे चौथे दिन से, उसके लिए थोड़ा समय देना पड़ेगा आपको, ताकि धीरे धीरे माता पिता समझे। तो ये आप कर सकते हैं। आ, आ, सीधा आंदोलन पर न उतरिए कि भाई चलो समझा ही देते हैं, छोड़ ही देते, ऐसा नहीं करना है, उसको समझाना है। जी आगे कोई?
आचार्य जी, अ, मेरा भी एक क्वेश्चन है।
हाँ हाँ
हमारा भी बचपन से ये क्वालिटीज जो है हमारे अंदर भी नहीं है, आप जो बोल रहे हैं।
हाँ हाँ
तो हम अभी बच्चों को जब भी ये आप जो क्लास सुनने के बाद पहले हमें लगता है कि हमारे अंदर भी इतना इम्प्रूवमेंट करना है, तो बच्चों का सिखाना तो दूर की बात है।
हाँ
जो छब्बीस गुण भगवान बोलते हैं गीता में, छब्बीस में एक भी गुण भी नहीं है, तो बच्चों में कैसे, मतलब पहले अपने आप को कैसे ठीक करें, उसके बाद बच्चों को कैसे सिखाए आचार्य जी प्लीज।
हाँ, जी जी। अ, इसके लिए गुरुजी का एक बहुत अच्छा प्रयोग, जीवन साधना शिविर।
उसमें गुण साधना का विषय जो हम वैदिक पेरेंटिंग के अंतर्गत लेते थे उस समय, अभी भी ले रहे हैं। अभी यद्यपि इस विषय की शिविर अभी नहीं चल रही है क्योंकि समय नहीं, लेकिन गुरुजी करवाते थे तो उस समय वो कहते थे कि आपके जीवन को भी किस तरह से, और ये यदि कर दिया तो बच्चों को अलग से सिखाने की जरूरत नहीं है, वो तो आपको देखकर ही सीख जाएंगे ऐसा सब कुछ। आ, ये सब तो तब होता है जब हमारे में नहीं होता है और हमको डालना होता है बच्चों। ये सभी प्रोसेस लेंथी तब हो जाती है जब हमारे में कुछ नहीं है या तो फिर कुछ विपरीत है और हमको बच्चों को कुछ विपरीत कुछ अलग देना है। तो इसके लिए थोड़ा समय निकाल कर पहले तो पठन करें इसके विषय पर कि जीवन क्या है, जीवन को समझने के लिए कुछ पुस्तकें आवश्यक हो तो वो भी पढ़िए, गुणों के बारे में कुछ पुस्तक पढ़िए, मनोविज्ञान की कुछ पुस्तकें, और धीरे धीरे अपने जीवन में तो कुछ लाते जाइए कि हाँ हाँ ये ये गुणों की आवश्यकता है तो कैसे हम करेंगे, तो उसमें हम मार्गदर्शन कर सकते हैं। उसके लिए शिविर करेंगे तो भी शिविर कर सकते हैं कि हाँ ये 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 गुण है। और यदि ऐसा हो गया तो आप देखेंगे कि बच्चों में असाधारण फर्क देखने को मिलेगा। बच्चों में आपको किसी भी प्रकार के विशेष शिक्षण के बिना। तो ये गुणों का बहुत महत्व है। तो ये गुणों के लिए हमको जीवन साधना शिविर या कुछ अलग समय निकाल कर हमको कुछ अध्ययन कर लेना चाहिए, हमको कुछ उसके बारे में पढ़ना चाहिए और धीरे धीरे वो किस तरह से हमारे में आए, हम किस तरह से उस पर काम करें, उसके ऊपर विचार करना चाहिए। जी
अच्छा चंदन जी।
प्रणाम गुरु जी।
जी
मेरा तो प्रश्न अच्छा पूछ लिए एक तो राजेश्वर जी, दूसरा मेरा प्रश्न था कि जैसे हम कुछ दिन के बाद टीचर बनने वाले हैं, तो हम बच्चों को किस तरह से तैयारी कराने के लिए हम अपने अंदर क्या तैयारी करें कि हम उनको ज्यादा कुछ दे पाए, इसके विषय में थोड़ा मार्गदर्शन।
हम्म जी हम्म देखिए, शिक्षक बनना वो बीएड कर लेना ये शिक्षक बनना नहीं है, ये याद रखिए। ये दोनों को कहीं मेल ही नहीं। आज लोग क्या करते हैं, मुझे शिक्षक बनना है तो क्या करना होगा, तो दूसरा कहता है बीएड करना पड़ेगा। कुछ होना नहीं है, कुछ गुण की बात नहीं है, बीएड करना पड़ेगा तो शिक्षक हो जाता है, बराबर। शिक्षक होने की एक ही परिपाटी है अभी, और वो है कि बीएड करना। और बीएड किए बिना, मानो मैंने बीएड नहीं किया है तो मैं शिक्षक नहीं बन पाता।
बराबर। तो इसके लिए कोई गुणों की आवश्यकता होती है, कुछ विशेष चिंतन करना होता है, शिक्षक को कुछ समझना होता है, वो बातें चली गई। इसके लिए आपको ये विचार है बहुत अच्छा है, शिक्षक आपको बनना है तो बहुत अच्छा है। इसके लिए कुछ कुछ शिक्षक के गुण दिए हैं जो अध्यापक के गुण कहे जाते हैं, आचार्य के कहे जाते हैं। तो इसके बारे में हम लेंगे तब तो विस्तार से लेंगे कि शिक्षक के पास कितने गुण होने चाहिए तो वो आदर्श शिक्षक है। तो ये बहुत बड़ी एसेट होती है कि भाई वो बच्चों को समझाना, उसकी बात को सुनना, उसको रिस्पॉन्स देना, उसको उत्साह की जरूरत है तब उत्साह देना, और अनुशासन की जरूरत है तब अनुशासन करना। तो ये आप थोड़ा, मुझे लगता है कि हमारी शिक्षकों की गुरुकुल शिक्षा शिक्षण होता है उसमें थोड़ा आप लेंगे तो शिक्षक को तैयार करने का हम चाहते हैं, क्योंकि ऐसे शिक्षक तैयार होंगे तो ही इतने सारे बालकों को पढ़ा पाएंगे, कुछ कर पाएंगे। तो आप एक बार शिविर में कब होगी मैं बता नहीं सकता, अभी कुछ वातावरण विपरीत है, बारिश हो, लेकिन एक दो तीन महीने में कहीं हम शिविर करेंगे, उसमें ऐसा ही काम करने वाले हैं कि शिक्षकों को तैयार करने के लिए उसको केवल पढ़ाना ऐसा नहीं है, वो बच्चों के जीवन के ऊपर कार्य करना है। तो इस तरह की कुछ बातें उधर करेंगे कि शिक्षा हमारा जीवन लक्ष्य है, ये कोई एक छोटा सा साधन नहीं है जीवन चलाने का। तो इसके ऊपर हम गहराई से चर्चा और उसकी ट्रेनिंग करने वाले हैं। जी आगे कोई?
गुरुजी प्रणाम।
हम्म
गुरुजी प्रणाम।
हम्म
बीते कोरोना काल में बच्चों को ऑनलाइन क्लासेस चल रही है जिसमें वो मोबाइल से बहुत अटैच हो गए हैं और अभी बाहर खेलने नहीं जा सकते क्योंकि बाहर भी ऐसा वातावरण नहीं है।
हम्म हम्म
तो ये मोबाइल से इतने अटैच हो गए, तो इसके अलावा और क्या विषय उनको समझाएं जिससे इससे दूरी बनाए वो? एक प्रश्न तो ये। दूसरा प्रश्न जो आपने कहा कि जैसे शिक्षक बनना है, तो प्रयास हमारा भी ये है कि हम भी शिक्षा के इस कार्य को आगे बढ़ाएं जो आप कर रहे हो।
हाँ, हम्म अ, पहला प्रश्न तो आपका जो है वो बहुत अच्छा है कि उसको मोबाइल छुड़वाए कैसे। आ, वो रस का विषय बन गया है, तो मुझे लगता है कि उसको पकड़ाने की कुछ सोचना चाहिए, छुड़वाने का नहीं। उसको उससे अच्छा पकड़ा देंगे तो वो छूटेगा, लेकिन उससे अच्छा पकड़ाना बहुत ही कठिन है, वो मुझे पता है।
क्योंकि आप देखते हैं कि वो खिलौना छोड़ देता है। एक टाइम पर वो खिलौना के लिए जान दे देता था, जान पर आकर लड़ता था, किसी से रोता था, चिल्लाता था, ये इतना खिलौना उसका प्रिय था। लेकिन थोड़ा बड़ा हो गया, उसको लगा कि इससे ये अच्छा है, बस उसका कब छूट गया पता ही नहीं खिलौना। इसी तरह से ये एक खिलौना की तरह है, लेकिन ये बहुत प्रभावी खिलौना है। तो ये आसान नहीं है खिलौना छुड़ाना, मतलब क्योंकि इसमें बड़े बड़े <laughs> लोग इसमें शामिल है। इसके लिए सबसे पहले उसको उत्तम वार्ता, अच्छा वातावरण देने का प्रयत्न करें, उसके बारे में उसको समझाए कि ये गलत होता है, ऐसा ऐसा, और अनेक एंगल से उसको समझाने की कोशिश करे कि ये कितना नुकसान करता है ये हमको। तो धीरे धीरे मुझे लगता है कि वो अशक्य तो नहीं है। कभी कभी क्या होता है कि हमारे प्रयत्न ही अधूरे होते हैं, तो वो पूरे प्रयत्न हमारे होते नहीं है, जिसको थ्री थ्री सिक्सटी डिग्री कहते हैं राउंड, ऐसा नहीं होता है। हम थोड़े प्रयत्न करते हैं, बाद में कहते हैं कि अब क्या करें, छोड़ देते हैं। तो हमारे प्रयत्न का सातत्य रहकर यदि हम उसको बताते जाएंगे कि ये ये, तो मुझे लगता है कि उसका परिणाम आएगा। हमारे यहाँ शिविर होती थी साउथ मुंबई में, तब बच्चे एक मिनट बिना मोबाइल के बिना नहीं रह पाते थे। उस शिविर में सात सात घंटा रहते थे मोबाइल के बिना। तो इसके लिए ये शक्य तो है, अशक्य है ऐसा तो नहीं है, उसमें हमारे प्रयत्न विशेष चाहिए। हाँ, तो ये आपने बताया, तो इस तरह से हम छुड़वा सकते हैं, लेकिन कुछ उत्तम उसको पकड़ाना पड़ेगा, ऐसे वातावरण में ले जाना पड़ेगा, शिविरों को उसमें लाना पड़ेगा शिविरों में। तो ये पहला। दूसरा, यदि आप शिक्षक बनना चाहते हैं तो पहले तो अपने आप को ही देखना पड़ता है, लेकिन आपने यदि निर्णय किया है शिक्षक बनने का तो उसका एक प्रशिक्षण भारत में तो बहुत सारी संस्थाएं कराती है, लेकिन हमारे यहाँ पर भी वो चलता है शिक्षक का प्रशिक्षण। तो उसमें आप एक बार आइए, तो आपको क्या काम कर सकते हैं आप लघु गुरुकुलम के प्रकल्प में, वहां पर शिक्षा के बारे में क्या कर सकते हैं। तो पहले तो उसको समझना है और उसके बाद ही कुछ करना है। तो इसके लिए समझने के लिए पहले पर्याप्त समय दे, उसके बाद आप कर सकते। जी।
हाँ, गुरुजी गुरुजी प्रणाम।
हम्म।
आ, आ, मेरा एक प्रश्न था, ये हम लोग अनस्कूलिंग एंड स्कूलिंग एंड इस विचार से, नेचर से जुड़ जुड़ के कुछ बदलाव ला सकते हैं? अनस्कूलिंग
वो क्या अनस्कूलिंग क्या है?
Unschooling in the sense हम लोग नेचर के साथ में बच्चों को पढ़ाए कि he learns everything, you know, it is whatever next step to the gurukul.
हम्म। uh, नहीं, ये देखिए, ये सब कुछ वो नहीं सीखेगा। तो वो अ, आपने कहा कि ही लर्न्स एवरीथिंग, तो वो केवल प्रकृति से अ, नहीं सीखेगा। जब भारत में आज से पचास से सौ, सौ तो मैं बहुत कम कह रहा हूँ, ऐसे हजार गुना ज्यादा जंगल थे और हजार गुनी ज्यादा प्रकृति थी आज के काल से, तभी भी गुरु की तो आवश्यकता थी ही। आप देखें, प्रकृति से च-, केवल प्रकृति से चला नहीं उसका काम, क्योंकि प्रकृति का महत्व बताने वाला कोई चाहिए इसके लिए।
हाँ, गुरु तो चाहिए। तो मैं मैं सोच रहा था कि it's only in bringing them to that track, आप जो बोल रहे थे बच्चों को उस ट्रैक।
जी आ, वो ये, आ, ये कर सकते हैं। ये देखिए, सबसे ज्यादा उसको जरूरी है ना वो वातावरण की है, मतलब वो नहीं, वो पेड़ पौधों वाला नहीं, लेकिन ऐसे एक संवादी वातावरण, आप समझ गए ना, जैसा वातावरण दोनों को कहते हैं कि भाई एक तो ये पेड़ पौधों वाला है, खेत है, गाय है, वो है, वो, वो तो एक है। दूसरा ये है कि जो मानसिक लेवल का वातावरण है ना, वो बहुत प्रभावी होता है वो वातावरण से। तो वो वातावरण हमने दिया तो वहां से आप शुरू कर सकते हैं कि वो अच्छे वातावरण में रहे, तो ये हो सकता है, बहुत अच्छा विचार है। लेकिन दूसरा वातावरण भी चाहिए उसको, ज्ञान का, उसको समझ का, ये सब वातावरण भी बहुत आवश्यक होता है। जी
धन्यवाद गुरु।
आगे जी। हम्म
मनोरमा जी।
प्रणाम गुरु जी।
हम्म हम्म।
गुरु जी आपने तो बहुत ही अच्छा बताया चार स्तर के बारे में जो बताया,
आ, राजेश्वर जी, ओ, ओ, उनको
नहीं, नहीं, बहन जी
बहुत ही
कहिए लिख कर भेजिए।
का
इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हम लोग केवल गार्जियन फिर ये, लेकिन आज जान के लगा कि नहीं बच्चों में।
जी
नहीं, Sanjay ji, Sanjay ji.
Next Sanjay Pradhan.
प्रणाम आचार्य श्री।
जी।
हम पूछना चाह रहे थे कि अभी आपने बताया वो एक कुशल पेरेंटिंग के लिए वो मनोविज्ञान कुछ पुस्तकें पढ़नी चाहिए, तो वो जरा आपको कौन सी पुस्तक पढ़नी चाहिए, वो पुस्तक का नाम या उसका कोई अच्छा किताब का पी डी एफ है आपके पास?
हाँ, मैंने पहले बताया, अगली बार मैं सब कुछ बता दूं।
अगली बार तक इंतजार करें, ठीक है।
हाँ, नहीं, आप, आपके आपके पास से अगर उपलब्ध हो जाएगा पी डी एफ तो उसको भी।
आ, आ, वो अगली बार सब मैं बता दूंगा, जितनी पी डी एफ होगी, इतना पुस्तक होगा, बाहर से कौन से ले सकते हैं, वो सब कुछ मैं खोजबीन करके आपके लिए बता दूंगा, ठीक है।
हम्म।
जी जी जी, धन्यवाद, प्रणाम।
बहुत बहुत धन्यवाद। दीपेन जी।
हाँ, गुरु जी, हाँ, हाँ, जैसा हाँ, जैसा अगर हम हमारे बच्चों को मतलब हमारे हाँ, घर में टीवी ना हो और बच्चों को मोबाइल भी ना दे, तो लेकिन हाँ, क्या होता है हाँ, कि अगर हाँ, पड़ोस के बच्चों के पास टीवी है और मोबाइल है तो वो उसका अट्रैक्ट तो होगा ही ना, तो उसका कुछ सॉल्यूशन?
आ, अब एक ही सॉल्यूशन बचा है, पड़ोसी को छुड़वाइए आप। वो ज्यादातर हम काम नहीं करते हैं उस विषय पर। सब लोगों के प्रश्न है कि मेरा बच्चा तो ऐसा है लेकिन दूसरे बच्चों को तो ये दुर्गुण है, तो मैं क्या करूं, उससे कैसे बचा लूं। तो मेरे विचार से दीपेन भाई ये करना है कि हमको हमारे बच्चे कैसे बच जाए ये नहीं सोचना है, ये सब कैसे बच जाए तो तो हमारा बच्चा बच ही जाने वाला है ना।
कलयुग है।
तो इसके लिए ये थोड़ी सोच को हम व्यापक करें कि आसपास वाले बच्चों से भी कैसे मोबाइल छूट जाए, ऐसा कुछ आ, करें कि आ, इसके लिए हमारा विषय जो था लघु गुरुकुलम का, उसके लिए वही ये सोसाइटी की शिक्षा है। और जब तक और वो आप नहीं, कृष्ण भगवान आए या मैं आऊं, कोई भी आए, वो बच नहीं सकते हैं वातावरण से। मानो कि ये प्रश्न मेरे घर पर भी आता है, दूसरे के घर पर भी आता है कि जब पूरी सोसाइटी ऐसी है और हमको अकेले को उसको दूर रखना है तो ये संभव ही नहीं होता है। इसके लिए हमको जो प्रयत्न करना है ना, वो सोसाइटी लेवल, वो समाज के स्तर पर करना है, बराबर है। इसके लिए ऐसा कुछ नहीं है कि वो यदि दो विकल्प होगा, आप उसको अलग रखेंगे तो कंटाल जाएगा, कंटाल मतलब बोरिंग, बोर हो जाएगा, तो मोबाइल से छुड़वाया तो टीवी देना पड़ेगा आपको, तो और घातक होगा वो। तो इसके लिए आप उसको खेलने दे समवयस्कों के साथ, लेकिन समाज के लिए प्रयत्न करें कि उसमें थोड़ा सुधार आए सभी बच्चों में, तो इसमें वो आने वाला है ये। जी।
मनोरमा जी ट्राई कीजिए और एक बार।
हम्म
जी प्रणाम गुरुजी।
हम्म
जी मैं तो वहाँ पे गांव में जो जाती हूँ गुरुजी, तो वहाँ बच्चे तो आते हैं, लेकिन वो सीख कर फिर उसी अपने माता पिता के पास जाते हैं वैसे ही, तो फिर वही माहौल में आ जाते हैं।
हम्म
दूसरे दिन आते हैं।
हम्म हम्म
हम्म, हम्म, ओके आचार्य जी, आप समझ गए प्रश्न। हम्म।
हम्म।
उसके लिए देखिए प्रयत्न तो अविरत चालू रखना है हमको। तो धीरे धीरे क्या होगा, वो प्रभावित यदि हमसे ज्यादा हो गए तो वो वातावरण उसको इतना असर नहीं करेगा। अभी क्या है, दोनों चल रहा है, इसका भी प्रभाव है उसका भी प्रभाव है, तो अभी तो चलेगा, लेकिन यदि ये प्रभावी होता गया हमारा और होता है, तो मुझे लगता है कि बच्चों पर वो वातावरण की असर धीरे धीरे कम होती जाएगी। इसके लिए हमको प्रयत्न तो चालू रखना पड़ेगा। जी
श्वेता बहन जी।
हाँ, नमस्ते गुरुजी।
नमस्ते।
अ, जैसे अ, अभी पहले के जमाने में सिर्फ गुरु गुरुकुल का ही एक विकल्प था, अभी दो विकल्प है हमारे सामने। तो इसमें क्या होता है ना कि जब गुरुकुल में बच्चों को भेजते हैं तो घर आने के बाद अ, वो पढ़ाई करवाई जाती है, और अगर वो पढ़ाई करवा रहे हैं मैकोले की तो साथ में गुरुकुल का भी अभ्यास कराया जा रहा है। तो उसमें ऐसा नहीं होगा कि बच्चे फंस जाएंगे दो सिस्टम के बीच के अंदर, क्योंकि एकांत यही अच्छा है और यही करना चाहिए। वैसे तो कोई भी माता पिता माता पिता का लक्ष्य नहीं रहा है, यानी कि अ, यानी इसी पद्धति से बच्चों को आगे बढ़ाना चाहिए। तो भेज देते हैं गुरुकुल में, पर घर आके फिर वो एजुकेशन देते हैं, उसके ट्यूशंस रखते हैं या अ, किसी ना किसी माध्यम से वो भी शिक्षा करवाते हैं बच्चों के, यानी वो भी पढ़ाते हैं बच्चों को।
हम्म
तो इसमें बच्चा फंस जाएगा ना दो सिस्टम के बीच में।
हम्म। <laughs> अ, देखिए, ये आप जो कह रहे हैं कि दो सिस्टम के बीच में फंस जाएगा, तो ये तो कोई ऐसी बात नहीं है कि इसमें कोई ये दो गली है और एक बीच में मतलब रह गया है और वो बिल्कुल फंस गया, या तो कोई दाने घंटे में फंस जाते, इस तरह से फंस गया कि दोनों ऐसे शिक्षा ऐसी दोनों है और फिर ये जकड़ लेती है इसको।
<laughs>
आ, इसको विरोध एंगल से क्यों देखते हैं? देखिए, इसमें पूरक भी हो सकते हैं। हमारा कहना यही होता है कि हम ये क्यों सोच लेते हैं कि भाई एक एक गलत भ्रांति हमने बिठा दी कि एक एक गाय में भी ऐसा हुआ। देखिए, भैंस को गाय के विरोध में खड़ा कर दिया, बराबर, कि भैंस गलत ही है बिल्कुल और गाय उत्तम है, भैंस गलत है। तो मैं ये कहता हूं कि गाय की उत्तमता उत, उसकी जगह पर है, भैंस उसकी जगह पर उपयोगिता है। कुदरत ने गलती नहीं की है भैंस को उत्पन्न करके या भैंस में दूध रखकर। तो कभी कभी हम क्या करते, एक वस्तु को महात्म्य देते हुए दूसरी वस्तु को उसके विरोध में खड़ा करते, बराबर। तो भाव प्रकाश में भाव मिश्र जी ने अष्ट पशु के दूध की बात कही और इसको सामने रखते हुए गाय के दूध का वर्णन किया, कितना उत्तम है। इसका मतलब उन्होंने भैंस को काटने का नहीं बताया, निकालने का नहीं बताया, उसने बताया ये भी है, ये भी है, ये भी है, ये उत्तम है, ये ये कैटेगरी का, ये ये कैटेगरी। अब हम गुरुकुल की बात करते हैं। जब भी हम गुरुकुल की बात करते हैं तो ऐसा बिल्कुल नहीं समझना है कि हम स्कूल को उसके विपरीत खड़ा करते हैं।
ऐसा जो करते हैं उसको बहुत अभ्यास नहीं है, वो केवल गाली देने वाले कि भाई ये वस्तु है। हम जब विचार करते हैं पूरा, हम जब जरूरत पड़े तब हम खंडन करेंगे उसका, लेकिन वो व्यवस्था क्या करेंगे, पर्सनल कोई स्कूल का नहीं करेंगे। जैसे आपके पास स्कूल है तो उसका हम नहीं करेंगे, लेकिन एक सिस्टम का करेंगे। अब देखिए कुछ कुछ बातें ऐसी होती है जो तुरंत एस्टेब्लिश नहीं होती है। गुरुकुल में जो बच्चों ने पढ़ाया बराबर, वो एस्टेब्लिश नहीं है। वो आप देखिए वो एक लगभग लगभग तीन सौ चार सौ साल से पढ़ गई और उसके बाद भी उसको उठाने वाले आए। मानो एक बहुत बड़ा ट्रक पलटी खा गया, एक बहुत ट्रक बड़ा जा रहा था, उसने पलटी मार, बराबर, और उसमें रास्ते में से मेरे जैसे लोग निकले दो, साइकिल लेकर या छोटा सा स्कूटी लेकर, तो वो ट्रक को खड़ा कर सकते हैं। मानो हम ही दो लोग निकले और हमने देखा कि ये ट्रक तो गिर गया है, अब उसको खड़ा करना है, तो खड़ा करने के लिए हम हम कर सकते हैं? नहीं कर सकते। हम क्या कर सकते हैं, प्रयत्न कर सकते हैं थोड़ा बहुत, और होने वाला नहीं। तो फिर क्या होगा कि कोई सशक्त आएगा, क्रेन आएगी, या ऐसे पंद्रह बीस लोग आ जाएंगे और वो खड़ा करते कर हो जाएगा। गुरुकुल पे ऐसा हुआ कि वो जब से व्यवस्था टूट गई तब से इसके ऊपर ऐसा हुआ ही नहीं कि वो सक्षम व्यक्ति ने उठाया। आज के टाइम पर भी गुरुजी ने इसके ऊपर कार्य किया, गुरुजी जैसे बहुत महापुरुषों ने कार्य किया, तो भी वो कहीं ना कहीं तो ये इतनी बड़ी सिस्टम को एस्टेब्लिश करने में देर तो लगती है, इसके लिए अभी तक नहीं हुई। अब क्या होता है, वो धीरे धीरे होती जाती है। तब तक ऐसा होता है कि तब तक उसको सेट करने के लिए, तब तक उसको एक स्कोप देने के लिए, ये ऐसा होता है कि वो बच्चा वहां की तैयारी करता है। तो इस तरह से उसमें फंसना कुछ नहीं है। वो तो गुरुकुल का अच्छा होता है, गुरुकुल तक पढ़ लिया, अब उसको ये मन है कि ये भी पढ़ लिया तो वो पढ़ लिया। इसके लिए हम दोनों को विरोधी न बनाए। और कोई स्कूल वाले बच्चों को ऐसा लगे कि मैं गुरुकुल में आना चाहता हूँ, तो हम तो भविष्य में ऐसी व्यवस्था करने वाले हैं कि बच्चे आठवीं नौवीं दसवीं में पढ़ते हैं, वेकेशन में जो दो महीना उसके वेस्ट जाते हैं, तो वो दो महीने में स्कूल में कोई शिक्षण नहीं होता है, घर पर बिल्कुल टाइम पास होता है, टाइम पास नहीं ज्यादातर बिगाड़ी होता है। वो दो महीने गुरुकुल में दे, गुरुजी ने प्रयोग दिया था, और ये दो दो महीने की शिविर करके लड़के गुरुकुल में नियमित जो पढ़ते थे उससे बहुत आगे गए थे, ऐसे रिकॉर्ड है। तो इसके लिए स्कूलों के साथ भी लोग गुरुकुल में ज्वाइन हो, गुरुकुल में बच्चा मतलब पढ़ रहा है और कुछ उसकी शिक्षा कोई ऐसी इच्छा है कि मुझे डिग्री लेनी है, तो आदर्श की बातें होती है आचार्य के लिए, वो हम पालन करते हैं। हमको कहाँ स्थिर रहना है वो हमारे नियम अलग है, लेकिन बच्चों को ओ, ओ, उसकी अवस्था कर, उसके स्थिति को देखकर, उसके भविष्य को देखकर निर्णय लेना है। इसके लिए हम ये बिल्कुल न माने कि वो दोनों में फंस जाएगा, उल्टा होगा कि दोनों उसको पता चलेगा। स्कूल में भी कुछ अच्छी बातें अवश्य होगी हो, होती है, वो लेगा वो। गुरुकुल में भी न्यून बातें होती है, कुछ माइनस भी होते, वो छोड़ता जाएगा। तो इसको हमको व्यापक तरीके से देखना है, तो हम बहुत अच्छी तरह से शिक्षा को समझ पाएंगे और गुरुकुल एस्टेब्लिश हो जाएगा तो फिर और कोई शिक्षा की जरूरत, क्योंकि वो सब सम्मिलित गुरुकुल में हो ही जाएगा। अभी वो छोटा सा है, इसके लिए नहीं है, बड़ा हो जाएगा तो ये सब आ ही जाएगा उसमें। जी
सुजी
प्रणाम प्रणाम आचार्य जी।
जी जी।
वनिता जी,
आ, हाँ, प्र, मैं ये पूछना चाहती थी कि गर्भ संस्कार में ऐसा बताया गया है कि माता के आचार विचार उसका प्रभाव ग- गर्भ पर पड़ता है। तो जैसे कोई माता ने गुस्सा कर लिया हो या कुछ गलत विचार हो गए तो उसका प्रभाव पड़ गया बच्चों पे, बच्चा भी वैसा बन गया, तो उसका कुछ सुधार कर सकते हैं क्या बाद में?
आ, उसका सुधार कर सकते हैं, है कठिन बहुत, मतलब वो लेवल का प्रयत्न आपको चाहिए, क्योंकि इसलिए हम गर्भ संस्कार की सबसे पहले बात करते हैं, क्योंकि वो विचार थ्रू आता है बालक में, तो उसका प्रभाव आप बिल्कुल स्पष्ट देख सकते हैं कि आपने गर्भावस्था में जैसा विचार किया हो, जैसी गलती हो गई हो, ऐसा ही विचार वो उसका न्यूरॉन्स बन जाते हैं और वो न्यूरॉन्स समान न्यूरॉन्स को उत्पन्न करते हैं, उसमें आते हैं, वो न्यूरॉन्स उसको उत्पन्न करते हैं, ऐसे साइकिल चलती है, वो अस्थिगत हो जाता है। मतलब वो छोड़ना बहुत कठिन होता है, लेकिन संभावना है कि वो छूट जाता है, क्योंकि प्रकृति के निर्माण के वक्त जो आया है वो छोड़ना कठिन है, लेकिन छूट तो सकता है। ऐसे प्रयत्न चाहिए हमारे। जी।
चौधरी जी।
प्रणाम गुरु जी।
हम्म।
गुरु जी मैं ये पूछना चाहता हूँ कि आपने मैंने आपकी वीडियो देखी थी, उसमें आपने बताया कि गुरुकुल में आप सात सात साल तक रखते हैं बच्चे को। तो अब जैसे मेरी बेटी बारह साल की हो जाएगी दो फरवरी को, तो वो सिक्स्थ क्लास में है। तो अगर मान के चलो मैं बच्चे को भेजता हूँ अब, तो वो छः और सात सात तेरह, यानी एक तरह से फर्स्ट ईयर की हो जाएगी जब वहां से आएगी। तो उसके बाद अब वापस आके क्या वो ग्रेजुएशन करेगी, या ऐसे ही अगर आठ साल का बच्चा हमने भेजा तो वो थर्ड स्टैंडर्ड में यहाँ पे पढ़ रहा होगा, फिर आपके वहां पे गया तो वो दसवीं से वापस आके फिर मैकोले की शिक्षा लेगा, तो उसका क्या प्रारूप है?
नहीं, एक देखिए, ये अच्छा प्रश्न पूछा, वो पूरा करके मैं पूरा करते हैं आज की प्रश्नोत्तरी। उसमें देखिए दो है, एक तो जब हम बच्चे लेते हैं तो आइडियल आठ साल की उम्र है, वो आदर्श है। अब जितना लेट होगा उतने प्रश्न आएंगे, तो मानो नौ हो गया, दस हो गया, तो कोई बात नहीं दस तक। लेकिन बारह साल की बेटी ही हो या तेरह साल की हो तो उसके बाद ये नहीं है कि यहाँ पर उसको सिखाया नहीं या वो सीखेगी, सेट होने में बहुत तकलीफ होती है। इसके लिए एक तो ये हो गया कि बारह तेरह साल की बच्चियों को हम कहते हैं कि वो वही वातावरण में सेट रहे, क्योंकि उसके हार्मोन्स चेंज होते हैं, वो पूरी साइकोलॉजी को सोचना होता है। इसके लिए हम कहते हैं कि वो जो चेंज की प्रक्रिया है अभी की होने वो होती है उनके शरीर पर, उसके मन पर, और तब उसको नया वातावरण एक्सेप्ट करने में थोड़ा झिझक होती है, थोड़ा परिवर्तन, नेगेटिव परिवर्तन न हो जाए इसका डर रहता है। तो इसके लिए हम मना करते हैं कि भाई बारह साल के ऊपर की बेटी नहीं। अच्छा, अब लड़के की बात करते हैं, बारह साल का लड़का हो गया या ग्यारह बारह साल का मैक्सिमम, या लड़की हो गई मानो दस ग्यारह साल, तो वो सात साल तक यहाँ पढ़ते हैं। पढ़ने के बाद एन आई ओ एस बोर्ड एक है जो गवर्नमेंट का बोर्ड है, उसमें बहुत सारे बच्चे परीक्षा देते हैं, मैंने दिलवाई है। वो गवर्नमेंट ने होम स्कूलिंग करने वालों के लिए बोर्ड बनाया है, गूगल में आप देख सकते हैं। उसके विषय भी सूची पूरी दी गई है, करीब करीब ऐसे संगीत है, भाषा है, ये सब विषय है उसमें। उसकी तैयारी यदि छह महीना की जाए, ये अच्छी तरह से यहाँ पढ़ाते हैं उसको, संस्कृत बहुत अच्छा हो जाता है उसका, हिंदी बहुत अच्छा हो जाता है, को साथ साथ में कंप्यूटर, वैदिक मैथ्स, व्याकरण, न्याय, वेद के कुछ सूत्र, कुछ आयुर्वेद, पंचगव्य, उद्योग का शिक्षण, ये सब देते हैं साथ में। अब उसके पास यदि आप ऐसा माने तो ऐसा होगा कि चलो एक ही रास्ता है मेरे को लेकर, और ऐसा माने तो उसके पास अनंत रास्ते हैं, क्योंकि वो चाहे तो परीक्षा दे एन आई ओ एस बोर्ड में, बोर्ड में जाकर वो आगे कुछ भी पढ़ाई करनी है वो कर सकता है।
बोर्ड अगर वो आगे कुछ भी पढ़ाई करनी है वो कर सकता है।
दूसरा, उद्योग के बारे में कुछ कर सकता है जी
दूसरा उद्योग के बारे में कुछ कर सकता।
जी। तो ऐसे बहुत सारे रास्ते उसके ऊपर होंगे, उसके पास होंगे। सात साल का कोर्स है, उसके बाद एन आई ओ एस बोर्ड में एग्जाम दे सकता है। उसके बाद उसकी इच्छा है कि गुरुकुल का आचार्य बनना है तो फिर हमारे पास दो साल रह सकता है, लेकिन यदि उसको और कुछ करना है तो फिर सात साल के बाद वो स्वतंत्र है। जी।
आचार्य जी, इस फ्राइडे फ्राइडे कौन सा सेशन करेंगे आचार्य जी?
और हाँ,
वो थोड़ा प्लीज आपको।
आहार विधि,
ओह, आहार विधि, ओके ओके ओके, इस फ्राइडे आज का आहार विधि। ओके आचार्य जी,
आहार कैसा करना है, ठीक है।
ओके आचार्य जी, बहुत बहुत धन्यवाद। हम लोग कल रात को नौ बजे संस्कृत का सेशन है, संस्कृत लैंग्वेज का, तो कल मिल रहे हैं हम लोग। और फ्राइडे आहार विधि के ऊपर आयुर्वेदिक सेशन। बहुत बहुत धन्यवाद आचार्य जी, बहुत बहुत धन्यवाद।